Hello Students, स्वागत है आप सभी लोगों का लेक्चर नंबर 14 के अंदर। तो बेटा आज के लेक्चर में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं उसका नाम है potentiometer. ये अपने आप में एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स है। और बेटा इसके साथ एक और बात है कि अभी जो अपन इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ रहे हैं इसके अपन number of practice, number of questions की प्रैक्टिस करेंगे। साथ में जो अपने जितने भी पुराने क्वेश्चंस हुए हैं उन सबकी मैं एक प्रॉपर आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की, काफी अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा दूंगा, ताकि एकदम आप परफेक्ट होके जाओ CURRENT ELECTRICITY में। आई मेरी बात समझ में? तो बेटा ध्यान से देखिए, अपन स्टार्ट करने वाले हैं potentiometer. potentiometer सबसे पहले तो सर ये समझाओ ये आता किस काम है। तो बेटा ये कई प्रकार से काम आता है, ठीक है। ये कई प्रकार से काम आता है। बैटरी का ईएमएफ निकालने के काम आता है, ये बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस निकालने के काम आता है, ये नीट में अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देने के भी काम आता है, ठीक है। तो ये कई प्रकार से हमारे जीवन में काम आता है। अब इसका सेटअप कैसा होता है पहले आपको सेटअप समझाता हूँ, मेरी बात ध्यान समझिएगा। पहले तो आप potentiometer की फोटो देखिए, आपको दिख रही है फोटो, इतनी शानदार फोटो इसकी। आई मेरी बात समझे। अब ये किस प्रकार से वर्क करता है पहले मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले होता क्या है, इसमें दो चीजें होती है, एक प्राइमरी बैटरी, एक सेकेंडरी बैटरी, ठीक है। तो हम लोग जैसे प्राइमरी बैटरी की बात करते हैं, इसका कोई इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है। There is no internal resistance of this primary battery. Getting my point? बेटा उसके बाद क्या होता है, यहां पर एक वायर लगा होता है। ये वायर कितनी भी लेंथ का हो सकता है, 100 मीटर, 50 मीटर, 10 मीटर, 5 मीटर, 1 मीटर का नहीं, बड़े होते हैं, जितना ज्यादा बड़े होंगे उतना अच्छे एक्यूरेट वैल्यू देंगे। वो कैसे देंगे वो मैं समझा दूंगा अभी आपको। तो बेटा इस तरह से एक वायर लगा होता है। सर आपने इसका मोटा क्यों बनाया? ताकि अपने को दिखता रहे कि हाँ भाई ये वायर है। अब क्या होता है, इस वायर का कुछ रेजिस्टेंस भी होता है। जैसे मान लीजिए आर ओम इसका रेजिस्टेंस है। इस वायर की कुछ लेंथ भी होती है, मान लीजिए एल लेंथ। अब वो एल 10 मीटर, 5 मीटर बताया मैंने आपको, 50 मीटर, 100 मीटर भी हो सकती है। 100 मीटर का वायर सर हाँ बेटा होता है, बड़े से कमरे में लेके अपन उसको वायर को ऐसे ऐसे कंटिन्यूअसली, जैसे मान लीजिए ये ये प्लेट है potentiometer वायर की, तो इसमें वायर्स इस तरह से भी लगे होते हैं, ऐसे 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 ऐसे। बोलो क्या बोलते हो? आई मेरी बात में। इस पे आपको जॉकी को घुमाना है। अब जॉकी को कैसे घुमाएंगे वो देखते हैं अपन यहाँ पे ना। पहले अपन आगे बढ़ते हैं यहाँ से। ऐसा potentiometer वायर लगा होता है। अब जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि सर अगर इस सेकेंडरी उसके अंदर में सर्किट में एक बैटरी लगा दूं जिसका ईएमएफ है ई, जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस कुछ आर होगा, जिसमें कुछ गैल्वेनोमीटर भी लगा होगा और यहां पे लगा होगा जॉकी, जॉकी, गैल्वेनोमीटर। बेटा आप भी इसको नोट डाउन करते रहिए, साथ ही साथ कभी डायग्राम तो बनाते रहिए। ये ईएमएफ हो गया, इसको बोलते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस, तुम जानते ही हो internal resistance, getting my point. तो ईएमएफ हो गया, इंटरनल रेजिस्टेंस हो गया, गैल्वेनोमीटर हो गया, जोकी हो गया। आई मेरी बात समझ में बेटा? रेजिस्टेंस वायर, potentiometer वायर हो गया, ये मेन बैटरी हो गई, ये सेकेंडरी बैटरी हो गई। आई मेरी बात समझो? इस प्रकार का एक सर्किट यहाँ पे बना है हमारे सामने, सर्किट क्या सॉरी, इस प्रकार का हमारे पास सिस्टम बना है। अब होता क्या है, जैसे मान लीजिए इसमें आर रेजिस्टेंस है, अब आप एक मिनट के लिए इसको भूल जाओ, आप सिर्फ इसमें देखो इसमें कितना रेजिस्टेंस है, आर, अबे आर है ना, तो इसमें कितना करंट बहेगा इस potentiometer सर्किट, ऊपर वाले सर्किट में कितना करंट बहेगा। सर पहली बात तो ऐसे जाएगा करंट और ऐसे वापस आएगा, अब सही है ना, और कितना जाएगा इससे सर, वी बाई आर जाएगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। सर नीचे वाले का फर्क नहीं पड़ेगा, दो मिनट के लिए इसको मान लो कि नहीं पड़ रहा कुछ फर्क, ठीक है। तो ऐसे करंट घूमेगा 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 घूमेगा। तो हमें यहाँ पे कुछ चीजों का ध्यान रखना है। वो क्या है कि आप यहाँ मान लो जीरो वोल्ट, तो बेटा यहाँ कितना आएगा वी वोल्ट। क्या आज तक अपन यही तो सीखते आए हैं, अरे बोलो ना। सिमिलरली अगर आप यहाँ जीरो वोल्ट मान लोगे तो यहाँ आएगा वी वोल्ट। ओहो अबे आया ना। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा बेटा, अगर मान लीजिए ये दूरी जो है वो एक्स दूरी है, ये दूरी जो है वो एक्स दूरी है, ये वाली, तो इस एक्स दूरी में, में कितना पोटेंशियल डिफरेंस आया वो हमें समझना है। समझने के लिए अपन बुद्धि लगाएँगे, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, एक एक बात को ध्यान से सुनिएगा। आपको यहां से समझ में आ रहा है? अबे आ रहा है ना। मैंने क्या करा, एक सर्किट लिया है प्राइमरी, यहां जीरो माना है, यहां वी माना है। बेटा जैसे समझा रहा हूं ध्यान से सुनता रहे, potentiometer का एक भी सवाल गलत नहीं होगा, मेरी गारंटी है। पर ध्यान सुनना पड़ेगा और अपन जम के प्रैक्टिस करेंगे इस चैप्टर, इस, इस वाले टॉपिक की। Zero V zero V, getting my point. अब नीचे वाला सर्किट जो है सर, करंट इसमें भी जा सकता है, बिल्कुल इसमें करंट जा सकता है, यहां से वापस आ सकता है, लेकिन जितना भी जाएगा उसकी आ, हमें वैल्यू इस गैल्वेनोमीटर में दिखाई दे सकती है। गैल्वेनोमीटर या एमीटर जो भी हम लगाते हैं यहाँ पे करंट नापने के लिए। तो हमने कुछ ऐसे सेट किया इस जोकी को टक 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 कि यहां से जो करंट आया आईजी वो आया जीरो। कितना आया? जीरो। करंट जीरो आ गया। किसके अंदर जीरो आ गया? गैल्वेनोमीटर में। अबे आई ना मेरी बात समझ। इसी को बोलते हैं बेटा कितना, नल डिफ्लेक्शन। नल डिफ्लेक्शन बोलते हैं इसको ना। करंट जीरो आ चुका है तो इसी को अपन बोल सकते हैं नल deflection, there is no deflection in galvanometer. अगर कोई डिफ्लेक्शन ही नहीं हुआ इसका मतलब करंट भी नहीं हुआ। अब सही है ना, अगर कोई डिफ्लेक्शन नहीं है इसका मतलब करंट भी नहीं है। अगर इस वाले पार्ट में कोई करंट नहीं है, अगर इस वाले पार्ट में कोई करंट नहीं है तो भैया यहां पोटेंशियल का डिफरेंस कितना क्रिएट कर रही है ये बैटरी, ई। रेजिस्टेंस कितना है, आर। तो अगर करंट होता तो पोटेंशियल डिफरेंस होता है ई माइनस आई आर। चलो यहां से इधर करंट एंटर करा तो यहां पे प्लस कर सकते थे अपन, ई प्लस आई आर। लेकिन बेटा यहां तो आई, आई कितना होता है, आई जी, बट ये तो जीरो है, ये तो जीरो है। इसका मतलब इन दोनों पॉइंट्स के अक्रॉस पोटेंशियल का डिफरेंस कितना क्रिएट हुआ, ई। अबे सही है ना। और ये ई ही किसके बराबर है, जो इस वायर में, जैसे मान लीजिए this point is A point, तो ए और इस पॉइंट को बी पॉइंट मान लीजिए, ए और बी के बीच में जो पोटेंशियल का डिफरेंस आएगा क्या है, वही इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस आएगा। अब सही है ना, क्योंकि पैरेलल में दोनों, ये भी पैरेलल में, ये भी पैरेलल में। अब इसमें तो करंट बह रहा है, कितना करंट बह रहा है इसमें, वी बाई आर. बट हमें क्या समझना है, हमें यह समझना है कि सर यहां पोटेंशियल वी था, यहां जीरो था, यहां पोटेंशियल वी था, यहां जीरो था, तो सर डिफरेंस कितना आया, वी का आया। समझ रहा, समझ रहा है मेरी बात को? तो बेटा एक टर्म होता है, उसको मैं लिख रहा हूं यहां पे, इसको बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। पोटेंशियल ग्रेडियंट मैं सबको समझा दूंगा, आप सुनते रहिए बस ध्यान से। पोटेंशियल ग्रेडियंट, इसको कई बार एक्स से भी डिनोट करते हैं। This is what, this is potential difference across V and this point. This is potential difference across the wire we have considered at potential wire. तो उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है divided by total length of the wire. This is what potential per unit length, potential drop या potential change per unit length. This is what potential gradient. अबे आ रहा है ना, तो ये हो गया भैया अपना पोटेंशियल ग्रेडियंट। अब इसको x तो मत मानो क्योंकि अपन x उसको मान लिया है, तो इसको अपन कुछ और मान सकते हैं। मान ले इसकी लेंथ क्या मानेंगे अपन, L dash, L dash. Getting my point? तो बेटा L डैश कितनी आएगी, देखो अगर L लेंथ में V का डिफरेंस आया, अगर L लेंथ में V का डिफरेंस आया, तो अगर मैं ऐसा लिख दूं कि V by L into L dash, भाई यहां से यहां तक कितना डिफरेंस आएगा सर, यहां से वहां तक V का आता है, तो एक में आएगा V by L, this is potential gradient. तो L डैश में कितना आएगा, V by L into L dash. This should be equal to the difference of potential between these points, और इन पॉइंट्स के बीच में कितना डिफरेंस है, E का।
अबे आ रहा है ना, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कितना डिफरेंस है, ई का। ऊपर भी ई, नीचे भी ई। ऊपर कितना था E, V by L into L dash, this should be equal to E. अब आप कहोगे सर मैं हम रट ले इस फॉर्मूले को, बेटा रटना नहीं है आपको। तीन चीजें यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सी? सबसे पहले तो आपको इस वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आना चाहिए, वो अपन ने सीखा सर्किट थ्योरी से। अब इस वायर के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसको आप लेंथ से डिवाइड कर दो, वो आएगा पोटेंशियल ग्रेडियंट। उसको आप इस लेंथ से मल्टीप्लाई कर दोगे जहां नल डिफ्लेक्शन आएगा, उससे आएगा potential across these two points. उसको आप बराबर कर दो किसके, इसके पोटेंशियल के अक्रॉस, तो इससे निकल जाएगी बैटरी की ईएमएफ। आई मेरी बात समझ में? तो EMF will be equal to V by L into L dash. रटना नहीं है बेटा आपको, समझना है बस आपको कहानी को। आई मेरी बात समझ में? तो पूरी कहानी ढंग से लिखी है। हाँ भाई, तो एक सवाल और करते हैं इसके ऊपर। देखिए बेटा, बनाते रहिए साथ ही साथ ताकि आप लोग भी इसको फटाफट से सोल्व कर पाओ। हाँ, जल्दी से बना लीजिए इसको। इसे अब मैं बार बार ऐसा इतना शानदार डायग्राम नहीं बनाऊंगा अलग अलग कलर से ना। अब आपको आ, मतलब समझना है कि ये डायग्राम बन चुका है एक बार, किस प्रकार का होता है, मैं सिर्फ सर्किट डायग्राम बना बना के आपको बताऊंगा, ठीक है। तो हम लोगों को क्या करना है, यहाँ से हम लोगों ने मान लिया जैसे अराउंड हम्म, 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 ऐसे मान लिया इसको पाँच वोल्ट, फिर यहाँ पे रजिस्टर ले लिया, फिर यहाँ पे गैल्वेनोमीटर ले लिया, फिर यहाँ पे नल डिफ्लेक्शन ले लिया, सॉरी जॉकी ले लिया। पूछा है कि find X, find X so that it shows null deflection here. जल्दी बताइए एक्स की क्या वैल्यू होगी, जल्दी से फास्ट। आप ही को करना है बेटा, मैं नहीं बताऊंगा। हाँ जी, फाइंड एक्स करा था ना, क्या हुआ? अब सर बुद्धिमानी लगाते हैं पहले तो। सबसे पहले आपने लगाया यहाँ जीरो वोल्ट, तो सर यहाँ पे भी जीरो वोल्ट, तो सर यहाँ पे ट्वेंटी वोल्ट और यहाँ पे भी twenty volt. Getting my point बेटा? अगर यहाँ ट्वेंटी वोल्ट, यहाँ आप करंट जीरो मान रहे हो आईजी, तो ये पक्का है कि अगर यहाँ ट्वेंटी तो यहाँ हो जाएगा कितना, देखो इधर छोटा इधर बड़ा, तो यहाँ जो ट्वेंटी फाइव वोल्ट। आई मेरी बात समझ में बेटा? अगर यहाँ पे कोई करंट नहीं है तो यहाँ ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ भी ट्वेंटी फाइव वोल्ट हो जाएगा। इसका मतलब ट्वेंटी और जीरो के बीच में हमें ट्वेंटी फाइव वोल्ट चाहिए। अगर तुम सीधा फॉर्मूला लगाओगे तो आंसर आएगा, लेंथ मान लीजिए कितनी माने, लेंथ मैंने लेंथ दी नहीं थी वैसे तो, पर लेंथ वैसे जनरली मैं दस मीटर ही मान के चलता हूँ।
या एल मान के चल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, एल मान के तुम निकालो तभी चल जाता है। बट लेंथ 10 मीटर मान ली अपन ने, अब मैं सीधा फॉर्मूले से निकालता हूँ, 20 डिवाइडेड बाय जीरो, सॉरी 20 डिवाइडेड बाय 10, 20 माइनस 0, तो डिफरेंस इज 20, 20 divide by 10 multiply by x, this should be equal to कितना आना चाहिए डिफरेंस यहाँ पे, 5 का आना चाहिए, क्योंकि इधर 20 है इधर 25 है, तो 5 का डिफरेंस आना चाहिए। तो सीधा फॉर्मूले से 5 लिख दो, अब 0 से 0 कट जाएगा, तो x कितना आएगा यहाँ पे, x आएगा, कितना आएगा x, देखो ध्यान से देखिए, x आ गया बेटा, माइनस पांच आएगा वैसे। सर माइनस पांच क्यों करा, कि बेटा 20 और 25 इन दोनों बीच में डिफरेंस कितना आया, 20 माइनस 25 कितना आया डिफरेंस, अरे बोलो ना यार, क्या माइनस पांच आया ना, तो काटा पीटी करके x की वैल्यू जो आप निकालेंगे यहां से वो आएगी माइनस ढाई मीटर हो, माइनस ढाई मीटर, इसका मतलब सर कैसे हो गया? अबे एक बार ध्यान समझ, पहली बात तो तुम निकालना क्या चाह रहे हो, पोटेंशियल पोटेंशियल 25 वोल्ट बिटवीन 0 से 20। अबे क्या 0 से 20 के बीच में कहीं 25 वोल्ट होता है क्या? कभी 0 से 20 के बीच में कभी गलती से 25 वोल्ट होता है क्या? अरे बोलो ना यार, कभी 0 से 20 के बीच में 25 वोल्ट होता है क्या? नहीं होता ना, तो कनेक्शन ही गलत है ये तुम्हें उल्लू बनाया गया है। कैसे? कनेक्शन ही गलत है भैया ये, ऐसे कनेक्शंस नहीं लेते। मैं आपको एक और एग्जाम्पल।